Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC phase 12 का 20 जून के थर्ड शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 20 जून के थर्ड शिफ्ट के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC phase 12 exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि वेदांतम सत्यनारायण शर्मा किस शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित हैं। तो देखिए वेदांतम सत्यनारायण शर्मा जो है ये आपके कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित हैं, तो कुचिपुड़ी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले कुचिपुड़ी, ये जो है किस राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है, तो ये जो आपका आंध्र प्रदेश राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा वेदांतम सत्यनारायण शर्मा की बात कर ले तो इन्हें जो है 1961 में जो है संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1970 में भारत के चौथे नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से जो है इन्हें सम्मानित किया गया था। इसके अलावा मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो आपका कालिदास सम्मान दिया जाता है ना, इन्हें कालिदास सम्मान से जो है 1988 में जो है वो सम्मानित किया गया था। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा कुचिपुड़ी नृत्य के अन्य प्रमुख कलाकारों की अगर मैं बात कर लूँ तो देखिए लक्ष्मी नारायण शास्त्री, स्वप्न सुंदरी, राजा रेड्डी और राधा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, यामिनी रेड्डी, कौशल्या रेड्डी, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपके कुचिपुड़ी नृत्य से है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which schedule contains forms of oath and affirmation, यानी शपथ और अभिपुष्टि के रूपों का भारत के संविधान की किस अनुसूची में उल्लेख किया गया है। तो देखिए शपथ और अभिपुष्टि के रूपों का जो उल्लेख है ना ये तीसरी अनुसूची में जो है वो किया गया है। तो तीसरी अनुसूची आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में भारत में जो है अभी वर्तमान में आपके 12 अनुसूची जो है वो आपका 12 अनुसूचियों में जो है वो आपका विभाजित किया गया है, जिसमें अगर पहली अनुसूची की बात कर ले तो देखिए पहली अनुसूची में जो है राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची का उल्लेख जो है वो किया गया है। दूसरी अनुसूची में जो है व्यक्ति का वेतन, विभिन्न संवैधानिक कार्यालय जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, सीएजी, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों, राज्यपाल आदि के पास जो वेतन का बारे में जो आपका बताया गया ना, ये दूसरी अनुसूची में जो है इसका उल्लेख किया गया है। तीसरी अनुसूची तो मैंने आपको बता दिया है। राज्यसभा में सीटों का आवंटन, इसका जो उल्लेख है ना ये आपके चौथी अनुसूची में किया गया है।
इसके अलावा अनुसूचित क्षेत्रों का प्रशासन और नियंत्रण का जो उल्लेख है यह आपके पांचवी अनुसूची में किया गया है। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के लिए प्रावधान जो है ये छठी अनुसूची के तहत जो है वो किया गया है। संघ राज्य और समवर्ती सूचियों में शक्ति और जिम्मे जिम्मेदारियों के लिए विषय का जो विभाजन है ना ये आपके सातवीं अनुसूची में जो वो किया गया है। भारत की आधिकारिक भाषाओं की जो सूची है ये आपके आठवीं अनुसूची में इसका उल्लेख किया गया है। कुछ अधिनियमों और विनियमों का सत्यापन ये जो आपका नौवीं अनुसूची में इसका उल्लेख किया गया है। दल दल बदल विरोधी कानून जो है यह आपके दसवीं अनुसूची को जो है वो कहा जाता है। पंचायती राज के विभिन्न विषयों की सूची का जो उल्लेख है ना यह आपके ग्यारहवीं अनुसूची में जो वो किया गया है। नगर पालिकाओं के लिए विभिन्न विषयों की सूची का जो उल्लेख है ना यह आपके बारहवीं अनुसूची में जो वो किया गया है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? तो देखिए चिल्का झील की बात कर ले तो ये जो आपका उड़ीसा राज्य में स्थित है, तो उड़ीसा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि चिल्का जो है ये आपका एशिया का सबसे बड़ा और विश्व का जो है ये दूसरा सबसे बड़ा जो है ये आपका लैगून झील है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। अगर पूछा जाए कि भारत का सबसे बड़ा अंतर्देशीय नमक झील यानी इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक कौन सा है, तो देखिए भारत का जो सबसे बड़ा अंतर्देशीय नमक झील है ना ये आपका सांभर झील है। और ये सांभर झील जो है ये किस राज्य में स्थित है, तो ये आपका राजस्थान राज्य में स्थित है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा प्राकृतिक खारे पानी की झील अगर पूछा जाए तो देखिए ये जो आपका लोनार झील है ना, जो कि आपका एक प्राकृतिक खारे पानी की झील है, और ये जो है किससे बना है, तो ये आपके क्षुद्र ग्रहों की टक्कर से जो है ये बना है। और ये जो है कहाँ पर स्थित है, तो ये जो आपका महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले के लोनार क्षेत्र में स्थित है। इसके अलावा भारत के मीठे पानी की सबसे बड़ी झील अगर पूछा जाए तो ये आपका उलर झील है, और ये कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका जम्मू और कश्मीर में बांदीपुरा जिले में स्थित है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि who among the following is best known for his market regulation policy, यानी बाजार नियंत्रण नीति की जो शुरुआत है ना ये किसके द्वारा जो है वो किया गया था। तो देखिए दिल्ली सल्तनत में बाजार नियंत्रण नीति की जो शुरुआत है ना ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है वो किया गया था। तो अलाउद्दीन खिलजी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि दिल्ली और अमृतसर ये जो है किस राजमार्ग को जो है आपस में जोड़ते हैं। तो देखिए ये जो आपका नेशनल हाईवे वन है ना, यानी राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक जो है ना, ये दिल्ली और अमृतसर को जो है आपस में जोड़ता है। तो नेशनल हाईवे वन जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि एन एच वन को ही जो है आपके शेर शाह सूरी मार्ग के नाम से भी जो है इसे जाना जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बात कर ले भारत का सबसे लंबा अगर राष्ट्रीय राजमार्ग के बारे में पूछा जाए तो देखिए भारत का जो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है ना, ये आपका एन एच फोर्टी फोर है, जिसे पहले किस नाम से जाना जाता था, तो पहले इसे जो है एन एच सेवन के नाम से जो है वो जाना जाता था। और इसकी लंबाई की अगर बात कर ले तो देखिए एन एच फोर्टी फोर की जो लंबाई है ना, ये आपके तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर है। और ये जो है किसको किससे जोड़ता है, तो देखिए ये जो आपका उत्तर में श्रीनगर से जो है दक्षिण में कन्याकुमारी तक जो है ये आपका जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न और बनता है कि एन एच फोर्टी फोर जो है ये आपका कितने राज्य और लगभग कितने शहरों को जो वो जोड़ता है। तो देखिए एन एच फोर्टी फोर की बात कर ले तो ये जो आपका टोटल ग्यारह राज्य और लगभग तीस महत्वपूर्ण शहरों को जो वो आपस में जोड़ता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि स्वराज पार्टी के जो है संस्थापक कौन थे, यानी स्वराज पार्टी की जो स्थापना है ना ये किसके द्वारा किया गया था। तो देखिए एक जनवरी 1923 को जो है इलाहाबाद में देशबंधु चितरंजन दास तथा मोतीलाल नेहरू के द्वारा जो है स्वराज पार्टी की स्थापना जो है वो किया गया था। तो देशबंधु चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि प्लासी के युद्ध के दौरान बंगाल के जो नवाब थे ना ये कौन थे। तो देखिए अगर प्लासी के युद्ध की बात कर ले तो देखिए प्लासी का जो युद्ध हुआ था ना ये आपके 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। और उस समय बंगाल के जो नवाब थे ना ये आपके सिराजुद्दौला थे। और किनके मध्य हुआ था, तो ये जो आपके बंगाल के नवाब और ईस्ट इंडिया कंपनी जिसका नेतृत्व जो है ये रॉबर्ट क्लाइव कर रहे थे, इनके बीच जो है ये आपका प्लासी का युद्ध लड़ा गया था, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी यानी रॉबर्ट क्लाइव जो है वो जीत गए थे। लेकिन यहाँ से एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है कि प्लासी के युद्ध के दौरान आपका जो बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को जो है किसने जो वो धोखा दिया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि नवाब की सेना का जो प्रमुख थे ना वो आपके मीर जाफर थे और इन्हीं को जो है रॉबर्ट क्लाइव ने जो वो रिश्वत दिए थे और इसी के कारण जो है ये आपके सिराजुद्दौला जो है प्लासी के युद्ध में जो है वो हार गए थे। और एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न और बनता है कि प्लासी के युद्ध के बाद नव बंगाल के नवाब जो है ये कौन बने थे, तो ये आपके मीर जाफर को जो है वो बनाया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2023 की स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश के गवर्नर यानी राज्यपाल जो है ये कौन है। तो देखिए वर्तमान या फिर 2023 की स्थिति के अनुसार भी जो उत्तर प्रदेश के जो गवर्नर है ना ये श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं। तो आनंदीबेन पटेल आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए मैं आपको बता दूं कि अगर आपका आगे आने वाले शिफ्टों में एग्जाम है तो आप सभी राज्यों के सीएम और राज्यपाल जो है वो जरूर देख कर जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाले जो है केंद्र शासित प्रदेश का जो है वो नाम पूछा गया था। तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला घनत्व वाला जो केंद्र शासित प्रदेश रहा था ना यह आपका अंडमान और निकोबार रहा था। तो अंडमान और निकोबार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर ओवरऑल की बात कर ले, यानी केंद्र शासित प्रदेश और राज्य में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व जो है ये किसका रहा था, तो ये आपका दिल्ली का रहा था। दिल्ली का जो जनसंख्या घनत्व है ना, ये आपका ग्यारह हज़ार दो सौ संतानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहा था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। वहीं अगर सिर्फ राज्य का पूछा जाए तो राज्य में बिहार का जो जनसंख्या घनत्व है ना वो सबसे ज़्यादा रहा था। और सबसे कम में अगर राज्य का पूछा जाए तो देखिए सबसे कम जनसंख्या घनत्व जो रहा था ना ये आपका अरुणाचल प्रदेश का रहा था। अरुणाचल प्रदेश का जो जनसंख्या घनत्व है ना मात्र आपका सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहा था, यानी एक वर्ग में जो है आपके सत्रह व्यक्ति जो है वो रहते थे। लेकिन कुछ बच्चों ने बताया कि यहाँ पे जनसंख्या घनत्व नहीं, सिर्फ जनसंख्या का पूछा गया था। तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जो केंद्र शासित प्रदेश रहा था ना ये आपका लक्षद्वीप रहा था। तो लक्षद्वीप आपका फिर आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले, ये तो आपका हो गया जनसंख्या, सबसे कम जनसंख्या लक्षद्वीप का रहा था। वहीं अगर राज्य में पूछा जाए सबसे कम जनसंख्या किसका रहा था, तो ये आपका सिक्किम राज्य का रहा था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर रहा था कि आयुष्मान भारत योजना जो है ये किस मंत्रालय से संबंधित है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आयुष्मान भारत योजना, जिसे जो है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से जाना जाता है, और ये जो आपका भारत सरकार की एक स्वास्थ्य योजना है, और इस योजना को जो है तेईस सितंबर 2018 को जो है पूरे भारत में जब वो लागू किया गया था। और 2018 के बजट सत्र में उस समय जो आपके वित्त मंत्री थे वो अरुण जेटली थे, और इन्होंने जो है इस योजना की घोषणा जो है वो किए थे। और ये जो आपका किस मंत्रालय से संबंधित है, तो ये आपके स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय से संबंधित है। तो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारत के किस राज्य में जो है प्रत्येक वर्ष मोत्सु फेस्टिवल जो है वो मनाया जाता है। तो देखिए मोत्सु उत्सव जो है ये प्रत्येक वर्ष नागालैंड राज्य में मनाया जाता है, और ये कितने दिन तक जो है इस उत्सव को मनाया जाता है, तो ये जो आपका तीन दिनों तक जो है इस उत्सव को जो है वो मनाया जाता है। तो नागालैंड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी ये जो आपका किस खेल से संबंधित है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जो है एक प्रतिष्ठित जो है ये आपका क्रिकेट की ट्रॉफी है, तो क्रिकेट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और इस ट्रॉफी को जो है आईसीसी द्वारा आईसीसी पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर को जो है प्रति वर्ष जो है ये आपका प्रदान जो है वो किया जाता है। इसके अलावा जो पहला जो सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जो है ये दिया गया था ये आपका 2004 में आपके राहुल द्रविड़ को जो है वो प्रदान किया गया था। और 2023 में ये जो सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जो है ये किसको दिया गया है, तो ये ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस को जो है वो दिया गया है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भौतिक विज्ञानी अल्बर्ट आइंस्टीन की सौवीं वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए जो है संयुक्त राष्ट्र ने विश्व भौतिक वर्ष, जिसे आइंस्टीन वर्ष भी जो है वो कहा जाता है, ये जो है किस वर्ष जो है वो घोषित किया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा विश्व भौतिकी वर्ष यानी जिसे आइंस्टीन वर्ष भी कहा जाता है, इसे जो है 2005 में जो है वो घोषित किया गया था। तो 2005 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले संगीतकार का जो है वो नाम पूछा गया था। तो देखिए भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले जो संगीतकार थे ना, ये आपके एम एस सुब्बुलक्ष्मी थी। तो एम एस सुब्बुलक्ष्मी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और एम एस सुब्बुलक्ष्मी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? तो इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में जो है भारत रत्न से जो है वो सम्मानित किया गया था। इसके अलावा पूछा जाता है कि एम एस सुब्बुलक्ष्मी ये जो आपका किस राज्य से संबंधित है, तो ये आपका मदुरै तमिलनाडु से संबंधित है। और ये जो आपका किस प्रकार की गायिका थी, तो ये आपके भारतीय कर्नाटक संगीत की जो है एक गायिका थी। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद दूसरे जो संगीतकार बने थे भारत रत्न पाने वाले, ये जो है कौन थे, तो ये आपके पंडित रविशंकर थे। पंडित रविशंकर को 1999 में जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। 2001 में जो है संयुक्त रूप से उस्ताद बिस्मिल्लाह खान और लता मंगेशकर को जो है 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। पंडित भीमसेन जोशी को जो है 2008-9 में जो है इन्हें भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि त्र्यंबकेश्वर मंदिर, इसका जो निर्माण है ना ये किसके द्वारा करवाया गया था, यहाँ पर निर्माण के बारे में पूछा गया था। तो देखिए त्र्यंबकेश्वर मंदिर की बात कर ले तो ये जो आपका महाराष्ट्र के नासिक में स्थित है और ये ये जो है कहाँ पर है, तो इसका जो सॉरी मैं आपको बता दूं कि ये आपका महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित है और इसका जो निर्माण है ना ये आपके तीसरे पेशवा बालाजी बाजीराव के द्वारा जो है इसका निर्माण जो है वो करवाया गया था। तो बालाजी बाजीराव आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि श्री दीपक मजुमदार ये जो है किस नृत्य से संबंधित है, तो देखिए दीपक मजुमदार की बात कर ले तो ये जो आपका भरतनाट्यम नृत्य से संबंधित है, तो भरतनाट्यम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा दीपक मजुमदार को जो है वर्ष 2018 का संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार से भी जो है वो सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक यानी आपका जो multi dimensional poverty in India जो 2021 में जारी किया गया था, इसमें 109 देशों में जो है भारत का स्थान जो है वो पूछा गया था। तो देखिए वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2021 में भारत जो है 109 देशों में जो है छियासठवें स्थान पे जो है वो रहा था। तो छियासठवां आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ रहा था कि निम्नलिखित में से कौन से फूलीन पौधे हैं जो शंकु और बीज उत्पन्न करते हैं और इनमें जो है बीज अंडाशय के भीतर जो है वो नहीं होता है। तो देखिए ये जो आपके जिम्नोस्पर्म है ना, जो कि एक आपका फूलहीन पौधा है और इसमें आपके शंकु और बीज उत्पन्न होते हैं जिनमें बीज का जो अंडाशय है ना ये आपका भीतर जो है वो नहीं होता है। तो जिम्नोस्पर्म आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जो है आ, स, आ, भारत के महान्यायवादी जो है अपने कर्तव्यों के पालन में महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में जो वो सुनवाई का अधिकार होगा। तो देखिए महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में जो सुनवाई का जो अधिकार होगा ना, ये आपके अनुच्छेद छिहत्तर के क्लोज थ्री के तहत जो है वो किया गया है। तो अनुच्छेद छिहत्तर का क्लोज थ्री आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अनुच्छेद छिहत्तर जो है ये आपके भारत के महान्यायवादी से संबंधित है और अनुच्छेद छिहत्तर के क्लोज एक में आपका कहा गया है कि राष्ट्रपति किसी ऐसे व्यक्ति को भारत का महान्यायवादी नियुक्त करेगा जो सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के जो है योग्य होगा। तो ये जो आपका अनुच्छेद छिहत्तर के क्लोज एक में जो है वो कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि देश के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जो है ऑटोबायोग्राफी का जो है वो नाम पूछा गया था। तो देखिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जो आत्मकथा का नाम है ना वो इंडिया विंस फ्रीडम है। तो इंडिया विंस फ्रीडम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि मौलाना अबुल कलाम आज़ादी आज़ाद की जयंती को ही जो है यह आपके राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में जो है प्रतिवर्ष ग्यारह नवंबर को जो है वो मनाया जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि हरियाणा सरकार द्वारा शुरू की गई चिराग योजना के तहत जो है परिवार की वार्षिक आय जो है ये कितने रुपए से जो है वो कम होना चाहिए। तो देखिए हरियाणा सरकार के द्वारा जो आपका चिराग योजना जो शुरू किया गया, जो कि आपका एक सरकारी योजना है और इसमें गरीब परिवार के बच्चों को जो है निजी स्कूलों में मुफ्त शिक्षा जो है वो दी जाती है। और इस योजना के तहत जो है गरीब परिवार के बच्चों को जो है निजी स्कूलों में मुफ्त शिक्षा का मौका भी जो है वो प्रदान किया जाता है और सरकार इन स्कूलों को पैसा देकर बच्चों की फीस भी जो है वो भरती है। और इसमें जो आपका पात्र कौन कौन पात्र हैं, तो देखिए बच्चों की उम्र चार से अठारह साल के बीच होनी चाहिए और परिवार की जो सालाना कमाई है ना वो 1.8 लाख से जो वो कम होना चाहिए, तभी आप इस योजना के लिए जो वो एलिजिबल हैं। तो 1.8 लाख जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि according to Koppen's climate classification A M W climate is found in, यानी आपके कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार जो है ए एम डब्ल्यू जो आपका क्लाइमेट है ना ये कहाँ पाया जाता है, तो ये जो आपका गोवा राज्य में पाया जाता है। तो गोवा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। लेकिन कुछ बच्चों ने बताया कि कोपेन के जलवायु वर्ग वर्गीकरण में ए एम का जो ए एम के बारे में पूछा गया था, तो देखिए अगर ए एम के बारे में पूछा गया था ना तो ये आपके उष्णकटिबंधीय मानसून से संबंधित है, तो उष्णकटिबंधीय मानसून फिर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.